नमस्कार, मैं सुजीत राय, आपको स्वागत है मेरा चैनल में। सरकार ने मेक इन इंडिया को और बढ़ावा देने के लिए डिफेंस सेक्टर के 300 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट या आइटम्स की इंपोर्ट के ऊपर बैन करके रखे हैं, ताकि इन सभी प्रोडक्ट को इंडिया में ही बना सके और इंडिया की इकोनॉमी को और मजबूत कर सके। इन सब के बीच एक गुड न्यूज़ आते हैं, इंडिया में बनने वाले world's most dangerous assault rifle AK-203 भारतीय सेना में जल्दी ही शामिल होने जा रहे हैं। AK-203 assault rifle की चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले आपसे मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव और वैल्यूएबल लगते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। वर्ल्ड के टॉप फाइव मिलिट्री में से इंडिया का नाम यूएस, रशिया और चाइना के बाद आते हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने डिफेंस सेक्टर के पावर को और पावरफुल बनाने के लिए लगातार रक्षा बजट को बढ़ा रहे हैं। इसी के तहत उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले में स्थित कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में इंडो रशियन जॉइंट वेंचर ने kalashnikov assault rifle AK-203 का प्रोडक्शन शुरू कर दिया है। सूत्र के अनुसार फर्स्ट बैच में 5000 assault rifle AK-203 को डिलीवर करने का डेडलाइन रखे हैं अगले मार्च महीने में। आपको पता है assault rifle AK-203 AK-47 के ही लेटेस्ट अपग्रेड वर्जन है। AK-47 दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला शोल्डर वेपन है, इसलिए पहले आपको AK-47 को बनाने वालों से लेके फेमस होने तक की कहानियों को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए जानते हैं AK-47 की कहानियों को। AK-47 की कहानी शुरू होती है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। 1941 में हिटलर ने जब सोवियत संघ पर हमला किया, जिसमें मिखाइल kalashnikov नामक टी थर्टी फोर टैंक कमांडर को इंजुरी होता है और इस इंजुरी के बाद उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराए गए। उस टाइम पर उनकी उम्र थी सिर्फ 21 साल। फिर हॉस्पिटल में उन्होंने सोवियत राइफल्स के बारे में शिकायत करने वाले इंजर्ड आर्मी के बातें करते हुए सुनी और मिखाइल kalashnikov ने उसी वक्त ठान लिया कि मैं एक ऐसा राइफल बनाऊंगा जो सोवियत सेनाओं को चलाने में दिक्कतों का सामना करना ना पड़े। मिखाइल kalashnikov का जन्म 10 नवंबर साल 1919 को रशिया के कुरिया नामक विलेज में हुआ था। बचपन से ही उन्हें मशीनों से बहुत ही लगाव था। वो कोई भी मशीन देखने से बहुत ही खुश हो जाते थे और उनके बस चले तो उस मशीन के हर पार्ट्स को खोल के देखते भी थे, फिर उस मशीन को पहले जैसा जोर भी देते थे। मात्र 19 साल में ही kalashnikov को मशीनों से लगाव के कारण वो रशियन आर्मी के टैंक मैकेनिक पोस्ट पर भर्ती हो गए। 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंजुरी होने के बाद वो नौकरी में कंटिन्यू बने रहने के लिए अनफिट हो गए। फिर वो नौकरी में बने रहने के लिए उन्होंने पाँच साल की कड़ी मेहनत के बाद उन्नीस में सोवियत संघ के लिए अत्याधुनिक एक बंदूक बनाए हैं, जिसे आज हम AK-47 के नाम से जानते हैं। उन्होंने उन्नीस में उनकी बनाई हुई डिज़ाइन लेके एक वेपन कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं और उन्होंने उस कंपटीशन को जीतते भी हैं। फिर उनके AK-47 की डिज़ाइन सोवियत सेना को काफ़ी पसंद आया था। तब सोवियत सेना ने इस मॉडल को अपने सेना में शामिल करने का फैसला किया और AK-47 की पहला मॉडल 1948 में सोवियत सेना में शामिल किया गया था सीमित मात्रा में, लेकिन उन्नीस से इसे सोवियत सेना में स्टैंडर्ड इशू असल्ट राइफल बना दिया गया है और आज भी इस AK-47 के ही सीरीज को रशियन आर्मी ने असल्ट राइफल के तौर पर यूज़ करते हैं, जैसे AK-200, AK-100 assault rifle को। पूरी दुनिया में ये राइफल एक ऐसी राइफल है जो कोई भी मौसम में आसानी से चलते हैं, जैसे पानी, धूल, मिट्टी, कीचड़ इत्यादियों पर। और तो और इसे कई महीने के बाद भी चलाने से आसानी से चलते हैं बिना कोई दिक्कतों से। दुनिया में ये एक ऐसी राइफल है जो कोई भी व्यक्ति आसानी से चलाना सीख जाते हैं बिना कोई खास ट्रेनिंग के, चाहे कोई छोटे बच्चे हो या बुजुर्ग, इजीली इस राइफल को आसानी से असेंबल भी कर लेते हैं इसकी साधारण डिज़ाइन के कारण। उन्नीस में Mikhail Kalashnikov ने इस बंदूक का डिज़ाइन किया था बोल के उनके नाम पर ही AK-47 का नाम रखा है। AK-47 का AK का मतलब एफ्टोमेट kalashnikov, यहाँ पर एफ्टोमेट एक रशियन शब्द है, इसका मतलब ऑटोमेटिक। इस बंदूक को पहली बार दुनिया ने जाना जब साल 1955 की वियतनाम युद्ध में अमेरिका को करारा जवाब दिया वियतनाम आर्मी यानी पीपल्स आर्मी ऑफ वियतनाम, और इनके सोवियत संघ के मदद के तौर पर AK-47 थी, तब जाके असल्ट राइफल AK-47 को दुनिया ने जाना और देखा इसके ताकत के बारे में। AK-47 की खूबी ये है कि ये एक मिनट में 600 राउंड यानी एक सेकंड में 10 बुलेट्स फायर कर सकते हैं और इसके साथ ही इतने गोलियां इतने जल्दी बरसने के बाद भी जाम होती नहीं थी। अब AK-203 के और आगे बढ़ते हैं। Ordnance factory board, Kalashnikov group और रशियन रोस्टेक स्टेट कॉरपोरेशन की सब्सिडियरीज रोजोबोरोन एक्सपोर्ट इस इंडो रशिया जॉइंट वेंचर के तहत जिस कंपनी ने AK-203 rifle को बना रहे हैं उसकी नाम है IRRPL यानी Indo Russia rifles private limited. Assault rifle AK-203 का प्रोडक्शन पिछले साल के एंडिंग में शुरू किए गए हैं यूपी के कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में। आने वाले अगले 10 सालों में छः लाख एक हज़ार चार सौ सत्ताईस राइफल की प्रोडक्शन किया जाएगा इंडिजिनस कंटेंट से, जो कि मेड इन इंडिया होने वाला है। ये एक भारतीयों की उपलब्धि है। AK-203 assault rifle एक modern technology based deadly weapon है। साल 2007 में इस राइफल का पहला प्रोटोटाइप आया था AK-200 के नाम पर। साल 2013 में रैटनिक प्रोग्राम के तहत इस राइफल को मॉडिफिकेशन करके 103 3 नाम रखा था, लेकिन फाइनली साल 2019 में फिर से नाम बदलकर AK-203 रखा गया। अभी फिलहाल इंडियन आर्मी और पैरामिलिट्री ने इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम यानी इंसास राइफल का ही इस्तेमाल करते हैं। साल 1990 में पहली बार इंडियन आर्मी में इंसास को शामिल किया गया था। इसे बनाया गया था DRDO के द्वारा। इंसास राइफल से अत्याधुनिक घातक और इंसास से भी हल्की है ये AK-203 assault rifle. लेकिन क्यों इंसास राइफल्स को बदलने की जरूरत पड़ी?
विशेषज्ञों के मुताबिक इंसास एक पुराने ज़माने की टेक्नोलॉजी बेस्ड राइफल है। उनके मुताबिक टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करते रहना चाहिए। अपग्रेड नहीं करने से हमारे सेनाओं को लड़ने के जोश तो रहेंगे, लेकिन modern technology based war equipment के कमी के कारण बैटल फील्ड में हार का सामना करना पड़ेगा। इंसास लंबाई में 960 mm, वही AK-203 705 mm है। इंसास बिना बॉनेट और मैगजीन के वेट 4.15 किलोग्राम, वही AK-203 का वेट 3.8 किलोग्राम। इसकी लेंथ और वेट की कमी की वजह से सेनाओं के लिए इसे बहुत ही देर तक कैरी करने में इजी और कंफर्टेबल होगी। लेकिन क्या आपको ये नहीं लगती है कि ये 300 ग्राम की कमी होने से क्या फ़र्क पड़ेगी सेनाओं को? हाँ, फ़र्क पड़ेगी, क्योंकि सेनाओं ने दिन रात शोल्डर में राइफल को लेकर ड्यूटी में तैनात रहते हैं। ये अतिरिक्त 300 ग्राम कमी की वजह से थकन कम होगी और राइफल को हैंडलिंग करने में आसान रहेगी। इंसास की मैगजीन में 20 से 30 राउंड की मैगजीन लगती है, जो सिंगल शॉट और तीन राउंड का बस्ट फायर कर सकता है। AK-203 में 30 राउंड की बॉक्स मैगजीन लगती है और ये ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक दोनों मोड में चलते हैं। इंसास में 5.56 बाई 45 mm की बुलेट्स लगती है और इसकी रेंज 400 मीटर है। AK-203 में 7.62 बाई 39 mm की बुलेट्स लगती है और इसकी रेंज 800 मीटर होते हैं, यानी कि टारगेट को दूर से ही आसानी से मार सकेंगे AK-203 rifle. INSAS की मजल वेलोसिटी 915 मीटर पर सेकेंड, वही AK-203 की मजल वेलोसिटी 715 मीटर पर सेकेंड। आप मजल वेलोसिटी को ऐसे में समझ सकते हैं, आप किसी क्रिकेट बॉल को थ्रो करते हैं किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में, उस बॉल को जाने का जो पर सेकेंड स्पीड होते हैं इसी को कहते हैं मजल वेलोसिटी। इसकी मतलब इंसास की बुलेट ज़्यादा स्पीड से जाती है कॉम्परेटिवली AK-203 के, और ये दोनों असल्ट राइफल गैस ऑपरेटेड होते हैं। इसके अलावा AK-203 में और एक विशेषता है, वो है इसमें पिकेटिनी रेल भी लगा हुआ है, जिसमें दूरबीन और नाइट विजन कैमरा भी फिट किया जा सकता है, जो दूर से ही निशाना को लगाने में हेल्प करते हैं। भारत सरकार ने जो आत्मनिर्भर भारत का जिस प्रकार से मुहिम छेड़े है, भारत में AK-203 rifle बनाने से किसी दूसरे देश के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। इसी तरह कोई भी प्रोडक्ट हमारे देश में बनने से हम किसी दूसरे देश को भी एक्सपोर्ट कर पाएंगे कोरोना वैक्सीन की तरह ही, और इससे हमारी इकोनॉमी भी मजबूत होंगे और तो और हम सेल्फ डिपेंडेंट भी बन जाएंगे। हालांकि भारत सरकार ने पहले से ही आर्म्स का मैन्युफैक्चर कर रहे हैं इंडियन आर्मी के लिए। गवर्नमेंट का कोशिश जारी है कि अगले कुछ सालों में ओनली आर्म्स की प्रोडक्शन में ही नहीं, हर सेक्टर में मैन्युफैक्चर हब बने। अगर आपको असल्ट राइफल AK-47 और AK-203 की वीडियो को इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल लगे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.